हाय गाइज, आपका एक बार फिर से स्वागत है और अपडेट है jet exam 2024 के रिगार्डिंग। आप देख सकते हैं ये आज का ही न्यूज़पेपर है और यहाँ पे बताया है जेट कृषि विश्वविद्यालय के नए मापदंड में पाबंदी, 16 साल उम्र निर्धारण से 20% अभ्यर्थी बाहर, 31 अगस्त के बजाय 1 जनवरी को आयु सीमा गणना का नया नियम। यानी आपको पता होगा इस बार जेट में है वो 1 जनवरी 2024 तक है, 16 ईयर कंप्लीट एज मानी गई है। तो इसी के कारण कई सारे स्टूडेंट को दिक्कत हो रही है। लगभग 20% स्टूडेंट है वो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल नहीं कर पा रहे। यहाँ पे देखिए बताया है कृषि विश्वविद्यालय में जेट स्टूडेंट की उम्र 1 जनवरी 2024 तक न्यूनतम 16 साल की उम्र होना निर्धारण किया गया है, जबकि कृषि विश्वविद्यालय में एडमिशन के लिए आईसीएआर ने भी 31 अगस्त 2024 तक 16 साल उम्र निर्धारण कर रखी है। इसके अलावा नीट और जेई में भी अभ्यर्थियों की आयु सीमा की गणना अगस्त तक होती है। खुद कृषि विश्वविद्यालय ने करीब 8 महीने पीछे से आयु सीमा गणना करके अभ्यर्थियों की मुश्किलें बढ़ा दी है। तो इसके कारण है कई सारे स्टूडेंट है एप्लीकेशन फॉर्म फिल नहीं कर पा रहे, जबकि नीट हो गया, जेई हो गया, इसके अलावा आईसीआर हो गया, इनमें है जो अगस्त की आयु है उसके अकॉर्डिंग गणना की जाती है। तो उसके रिगार्डिंग ये अपडेट था। अब जेट के एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की डेट तो बढ़ा दी गई है, 30 अप्रैल 2024 कर दी, पहले 15 अप्रैल थी, लेकिन जो आयु सीमा का नियम है उसको अभी तक चेंज नहीं किया है। तो इसी के रिगार्डिंग ये अपडेट था। कई सारी जो न्यूज़पेपर है उसमें ये न्यूज़ आई है, लेकिन यूनिवर्सिटी अभी तक इस ओर ध्यान नहीं दे रही। सभी चाहते हैं कि इसका ये नियम है वो चेंज हो, ताकि जो एग्रीकल्चर के स्टूडेंट है वो अपना एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर पाए। तो मिलते हैं अपन और किसी वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।